तो भीड़ हमेशा उस रास्ते पर चलती है, भीड़ हमेशा उस रास्ते पर चलती है जो रास्ता आसान लगता है। फिर से बहुत मोटिवेशनल स्पीच है, आप बहुत ध्यान से सुनेंगे। भीड़ हमेशा उस रास्ते पर चलती है जो रास्ता आसान लगता है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है, लेकिन भैया मेरे, इसका मतलब यह नहीं है कि भीड़ हमेशा सही रास्ते पर ही चलती है। आप अपने रास्ते सुनिएगा, अपने रास्ते खुद चुनिए यार, अपने रास्ते आप खुद चुनिए, क्योंकि आप अपने आप से, क्योंकि आपको अपने आप से बेहतर और कोई नहीं जानता, ठीक ना? क्योंकि आपको अपने आप से बेहतर और कोई नहीं जानता, ठीक। हमारे कहने का तात्पर्य यह है सिर्फ कि आप जो हैं, आप जो हैं, क्या हमें हमसे अच्छा कोई और जानता होगा? हम जो हैं हमसे बेहतर और कोई नहीं जानता हो कि हम, मैं हूं कौन, ठीक ना। इसलिए आप अपने अहमियत को समझें कि मैं कर क्या सकता हूं, मैं अपने आप में हूं क्या। आप बहुत कुछ हैं, आप अपने माँ-बाप के लिए बहुत कुछ हैं, इसलिए आप अपने माँ-बाप का कद्र करें, ठीक ना। दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है, अभिनंदन है आपके अपने YouTube channel RN Institute Allahabad में। कुछ भाई हमसे लगातार कमेंट कर रहे हैं कि आप जो है, आप कुछ नहीं जानते, आप ऐसे हैं, आप वैसे हैं। तो भैया मेरे, मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैं जो हूं मैं अपने आप को जानता हूं, ठीक ना, बट आप अपने आप को अभी नहीं जान पाए। कुछ लोग कहते हैं कि आपको नहीं पता, आपको मैं बताना चाहूँगा कि आप जहां से सोचते हैं वहां से मैं सोच चुका होता हूं, ये जान लीजिएगा। आप जहां तक सोचते हैं वहां तक मैं पहले ही सोच चुका होता हूं, ठीक। इसलिए पहले आप अपने आप को देखें कि मैं क्या हूं, मैं कर क्या सकता हूं, ठीक, तभी आप दूसरों पर उंगली उठाया करें। मैं किसी पर्सनल की बात नहीं कर रहा हूं, किसी का कमेंट आया था, मैं उन्हीं का आज रिप्लाई दे रहा हूं, मैं नाम तो नहीं लूंगा, उन्हें कष्ट होगा। इसलिए आप पहले अपने अहमियत को समझें, मैं क्या हूं, मैं कैसे हूं, तब आप किसी दूसरे पर उंगली उठाया करें, ठीक भैया। चलिए, आपके सामने लिखा है, आपका लगातार कमेंट आ रहा था कि आपकी जो ऑनलाइन की प्रक्रिया है वह आज, अ, 16 सितंबर से समाप्त हो चुकी है, ठीक ना। 15 तारीख थी, बटा जो है 16 तारीख से समाप्त हो चुकी है, 16 सितंबर से। आपकी विडंबना यह है कि कुछ बच्चे विश्वविद्यालय के रिजल्ट के ना आने के कारणवश एडमिशन नहीं ले पाए हैं, वो ऑनलाइन ही नहीं कर पाए हैं, तो एडमिशन लेने की बात ही अलग है। अब उनके मन में प्राइवेट कॉलेज वाले लालीपाप दे रहे हैं कि आप आइए, मेरे यहाँ आपके लिए दरवाजे खुले हुए हैं, आपको मैं Direct admission दूंगा।
ठीक, प्राइवेट वालों का यही काम ही होता है कि आप आइए मैं Direct admission आपको दूंगा, ठीक ना। तो आपके सामने लिखा है Direct admission आप कैसे लें। आपके मन में यह डाउट है कि मैं Direct admission को कैसे लूंगा, और दूसरी बात आपके लिखा है कि Direct admission में दिक्कत क्या हो सकती है, ठीक ना। तो मैं आज दोनों पर चर्चा करने वाला हूं आपसे। हालांकि इसके पहले लेक्चर में मैंने फोकस किया था Direct admission पर, बट फिर से आपको मैं फिर से कहना चाहूंगा, कम से कम आप मेरे प्रीवियस लेक्चर को देखें। प्रीवियस लेक्चर में सारे मैटर पड़े हुए हैं, मुझे आपके कमेंट का रिप्लाई देना पड़ता है, नहीं तो आप कहेंगे कि सर आप कमेंट का रिप्लाई नहीं देते हैं, ठीक ना। छोटे-छोटे कमेंट को तो मैं कमेंट बॉक्स में ही दे देता हूं, बट अब अगर इनका कमेंट का रिप्लाई देना रहे तो असंभव है। इसलिए मैं सोचता हूं कि आपके कमेंट का रिप्लाई मैं अगले सेशन में अपने दूं। कुछ बच्चे कहते हैं कि आप बार-बार एक ही चीज को बताते हैं, तो बिल्कुल भैया मैं बार-बार नहीं बताता हूं। अगर आप बार-बार कोई काम करते हैं तो जाहिर सी बात है एक बार करेंगे, उसके बाद जब जाएंगे तो और अच्छा होगा, उसके बाद जाएंगे तो और अच्छा होगा। शुरुआत आपकी अच्छी होनी चाहिए, ठीक ना। चलिए Direct admission कैसे लें, तो मैं स्पष्ट तौर पर बताना चाहूंगा कि Direct admission आप भैया मेरे तभी लीजिएगा कहीं भी किसी भी कॉलेज में। Direct admission आप तभी लीजिएगा जब आपका ऑनलाइन जो फॉर्म भरा गया है, जब आपने ऑनलाइन किया हो, रजिस्ट्रेशन किया हो, इस कंडीशन में आप Direct admission की तरफ जाइएगा, अन्यथा अदरवाइज आप Direct admission मत लीजिएगा, ठीक ना। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, मेरे कहने का मतलब सिर्फ ये है, ऐसा नहीं कि मैं नहीं जानता हूं, मैं उस प्रक्रिया से गुजर चुका हूं, मुझे पता है कि Direct admission में विडंबनाएं बहुत हैं। जब तक आपका एडमिशन न हो जाए तब तक आपको कहीं इधर कहीं उधर, कहीं ये लाओ कहीं वो लाओ, आप परेशान होकर थक जाएंगे, कहेंगे मैं एडमिशन नहीं लूंगा। मैं इसलिए आपको आगाह करना चाहूंगा कि आप Direct admission के चक्कर में तब तक मत पड़िएगा कि जब तक आपका रजिस्ट्रेशन फिल न हुआ हो, ठीक ना। अच्छा, इसमें दिक्कत क्या हो सकती है भैया मेरे, इसमें दिक्कत आपको ये हो सकती है कि कभी-कभी होता है कि आपका एडमिशन कैंसिल कर दिया जाता है। आपने फॉर्म को अप्लाई, सॉरी, आपने फॉर्म को तो अप्लाई किया नहीं है, आप परीक्षा नियामक प्राधिकारी के पास कोई डॉक्यूमेंट तो आपका है नहीं कि आप Direct admission लिए हैं, ठीक। वो तो कॉलेज वाले के ऊपर डिपेंड है कि वो, देखिए Direct admission आप तब लीजिएगा, मैं मान लीजिए आप फॉर्म को नहीं डाले हैं, ठीक। अगर पीएनपी कोई आदेश जारी करती है, जैसे परीक्षा नियामक प्राधिकारी की तरफ से अगर कोई आदेश आता है कि जो बच्चे फॉर्म को अप्लाई नहीं किए हैं आप उनका भी एडमिशन ले लीजिए, लेकिन आपके पास ऑफिशियल नोटिस होनी चाहिए परीक्षा नियामक प्राधिकारी की, पीएनपी महोदय की आपके पास ऑफिशियल नोटिस होनी चाहिए कि आ, जो है किस आधार पर आप Direct admission कर रहे हैं, कहीं आप अपने मन से तो नहीं कर रहे हैं। मैं फिर से आपको कहूंगा कि अगर पीएनपी ने आदेश जारी किया है Direct admission के लिए तो ही आप Direct admission लीजिएगा, अगर आप रजिस्ट्रेशन को फिल नहीं किए हैं, ठीक ना। अन्यथा की स्थिति में आप Direct admission के चक्कर में मत पड़िएगा। हाँ, अगर आप फॉर्म को अप्लाई किए हैं तो आप Direct admission ले सकते हैं, आपको दिक्कत नहीं होगी। रही बात क्या-क्या दिक्कत हो सकती है, देखिए अगर आप बिना फॉर्म को अप्लाई किए अगर जो है एडमिशन ले लेते हैं किसी कॉलेज महाविद्यालय में, हाँ, तो उसमें यह होगा कि सबसे पहले तो आप स्कॉलरशिप से वंचित हो जाएंगे, ठीक। सबसे पहले आप स्कॉलरशिप से वंचित हो जाएंगे, ये सत्य है एकदम, क्योंकि आपके पास परीक्षा नियामक प्राधिकारी के पास कोई रिकॉर्ड नहीं है कि आप हमारे पास ऑनलाइन किए थे, ये तो कॉलेज वाले जबरदस्ती एडमिशन लिए हैं। मैं फिर से कहूंगा कि अगर पीएनपी की तरफ से कोई आदेश जारी होता है Direct admission के लिए तो ही आप उसके चक्कर में पड़िएगा। रही बात, अगर आप एडमिशन ले भी लेते हैं तो आप स्कॉलरशिप से 100% वंचित हो जाएंगे, ठीक। स्कॉलरशिप आपको पता है कि आपकी स्कॉलरशिप जो आती है वह स्कॉलरशिप इकतालीस हजार के एबव में आपकी स्कॉलरशिप आती है भैया मेरे, ठीक ना। आपकी स्कॉलरशिप जो आती है इकतालीस हजार के लगभग आपकी स्कॉलरशिप आती है। अच्छा, और भी इसमें क्या-क्या दिक्कत हो सकती है, देखिए आपके भविष्य में दिक्कतें ये हो सकती हैं। देखिए Direct admission की मैं बात कर रहा हूं, इसमें दिक्कत आपको मैंने पहले बताया कि आपको स्कॉलरशिप से वंचित कर दिया जाएगा। और कभी-कभी ये होता है कि Direct admission में जो है आपको जैसे परीक्षा फॉर्म जो आपका भरा जाता है डीएलएड बीटीसी में, कभी आप परीक्षा फॉर्म से भी वंचित हो जाएंगे। भैया जब आपका आपके आप सोचिए जरा सा, जब आप परीक्षा फॉर्म से पीएनपी की तरफ से वंचित कर दिए गए हैं तो आप डीएलएड करने से कोई मतलब ही नहीं है, आप परीक्षा को नहीं दे पाएंगे। अगर आप परीक्षा को नहीं दे पाते हैं, या मैं कुछ लिख नहीं रहा हूं, अगर आप परीक्षा को नहीं दे पाते हैं, परीक्षा से वंचित हैं, तो डीएलएड का कोई अस्तित्व ही नहीं है, कोई मतलब ही नहीं है। आप फीस भी दे दिए हैं, फीस की कोई जिम्मेदारी कॉलेज की नहीं होगी, ठीक। वो सीधे तौर पर कहेंगे मैंने आपको नहीं बुलाया था, आप आए थे मेरे पास, मैंने आपका एडमिशन कर लिया। इसलिए Direct admission में ये आपकी दूसरी दिक्कत है, ठीक ना। आपको स्कॉलरशिप से वंचित होंगे। कभी-कभी समस्या आएगी कि आप जो है परीक्षा फॉर्म को नहीं भर पाएंगे, और जब आप परीक्षा फॉर्म को नहीं भर पाएंगे तो आप जो है परीक्षा भी नहीं दे पाएंगे, ठीक ना। ऐसी बहुत सारी समस्याएं आएंगी आपके सामने। इसीलिए मैं कहता हूं कि आप Direct admission के चक्कर में तब तक मत पढ़िएगा जब तक परीक्षा नियामक प्राधिकारी की तरफ से कोई ऑफिशियल नोटिस जारी नहीं की जाती है। ठीक, अब आप इतना समझ गए। अगर आपको कहीं तकलीफ है, दिक्कत है, कुछ भी नजर आता है इसी वीडियो में या अदरवाइज किसी भी वीडियो में, तो आप कमेंट करिएगा, मैं अगले दिन आपके कमेंट का रिप्लाई जरूर दूंगा। थैंक्स, धन्यवाद।